Hello everyone, this is Siddharth Patel. Welcome to Magnet Brains. Magnet Brains एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आपको क्लास केजी से लेके class 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। Magnet brains पर ऐसा नहीं होता है कि दो चैप्टर आपको फ्री में पढ़ाने के बाद हम लोग आपसे कोई फी चार्ज करते हैं या कोई सब्सक्रिप्शन की मांग करते हैं। यहाँ पे आपको सारे चैप्टर के वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल मिलेंगे। और ये है Magnet Brains की पूरी ह्यूमैनिटीज की टीम जो कि जोरों शोरों से मेहनत करती है आप लोगों के लिए वीडियोस बनाने के लिए, सो that आप हमारे वीडियोस देख के एग्जाम्स में बहुत अच्छे मार्क्स स्कोर कर सकें और अपने माँ-बाप का नाम रोशन करें। आज के इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? आज के हम इस वीडियो में पढ़ेंगे people engaged in tertiary activities के बारे में कि कौन-कौन से लोग tertiary activities में इंगेज रहते हैं। साथ ही साथ हम लोग टूरिस्ट के बारे में बात करेंगे, टूरिज्म इंडस्ट्री के बारे में बात करेंगे कि टूरिज्म इंडस्ट्री कैसे ग्रो कर रही है और टूरिज्म इंडस्ट्री भी tertiary sector का पार्ट है, तो हम उसको समझने की कोशिश करेंगे। क्लियर है आपको? टॉपिक समझ में आ गया है तो स्टार्ट करते हैं। Today most of the people are service worker. Services are provided in all societies, but in but in more developed countries a higher percentage of worker is employed in providing services as compared to less developed countries. The trend in employment in this sector has been increasing while it has remained unchanged or decreasing in the primary and secondary activities. यहाँ पे हम लोग क्या देख रहे हैं? हम लोग देख रहे हैं कि जो tertiary sector है, जो सर्विस सेक्टर है, उसमें एम्प्लॉयमेंट का ट्रेंड बढ़ते जा रहा है। आप खुद देखते होंगे क्योंकि सर्विस सेक्टर में कितनी सारी चीज़ें कवर है, लॉयर भी है, टीचर भी है, वो गार्डनर भी है, जो आपकी दुकान, आप, आपकी कॉलोनी में जो कपड़े वाला भैया है वो भी है, सब्जी वाला, सारी चीज़ें क्या है, ये सारी लोग जो हैं वो किससे बिलोंग करते हैं? ये सर्विस सेक्टर से बिलोंग करते हैं। साथ ही साथ में हमने चाहे टूरिज्म इंडस्ट्री हो, चाहे और तमाम तरीके की चीज़ें हो, ये सारी चीज़ें कहाँ से सर्विस सेक्टर में बिलोंग करते हैं। अब जैसे जैसे लोग पढ़ते जाते हैं वो आगे बढ़ते जाते हैं, मतलब प्राइमरी से कहाँ पे सेकेंडरी, सेकेंडरी से tertiary. और हम ये भी देखते हैं कि क्या हो रहा है, प्राइमरी सेक्टर जो है उसमें रोजगार इतना नहीं मिल पा रहा है, उसमें अगर 10 लोग भी लगे तो भी उतना ही आउटपुट निकल रहा है और 2 लोग भी लगे तो भी उतना ही आउटपुट निकल रहा है। साथ ही साथ अनएम्प्लॉयमेंट की प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, तो लोग गांव को छोड़ के शहर में आ रहे हैं। अब शहर में आ रहे हैं तो वो इस सर्विस सेक्टर के टुवर्ड्स ज़्यादा इंक्लाइंड हो रहे हैं। जैसे हमने एक डब्बे वाले का एग्जाम्पल देखा था प्रीवियस वाले वीडियो में, उसमें हमने मुंबई के डब्बे वाले एग्जाम डब्बे वाले भैया की बात की थी कि वो कैसे अपना रोजगार चला रहा है, कैसे वो अपने पेट को पाल रहा है।
क्लियर है? तो जैसे जैसे इकोनॉमी डेवलप होते जाती है, जैसे जैसे देश डेवलप होते जाता है, वैसे वैसे हम देखते हैं कि सर्विस सेक्टर में रोजगार बढ़ते जा रहा है। अब सर्विस सेक्टर में रोजगार बढ़ते जा रहा है तो इसका मतलब ये नहीं है कि प्राइमरी और सेकेंडरी एक्टिविटीज में रोजगार नहीं मिल रहा, उनमें उतना ही रोजगार है, लेकिन तो भी हम मान लो एक घर में चार लोग हैं, ठीक है, तो और वो एक गांव में एक घर है और उनके पास अच्छी थोड़ी सी जमीन है और उस घर में चार लोग हैं, मतलब चार लोग इन द सेंस कि चार लोग जो हैं जो कि काम करने के लायक हैं, तो चारों के चारों खेती में लगेंगे तो भी उतना ही आउटपुट आएगा। तो होता यह है कि घर के बड़े बोल देते कि भैया ये काम तो मैं अकेला ही संभाल लूंगा, तुम तीन तो जाओ, तुम तीन तो कुछ नौकरी वगैरह करो, तो कम से कम हमारे घर में आमदनी बढ़ेगी। तो क्या होता है यहाँ पे फिर वो हम देख रहे हैं कि वो प्राइमरी सेक्टर में तो उतना ही प्रोडक्शन हो रहा है, प्राइमरी सेक्टर में कोई प्रोडक्शन में कोई बढ़ोतरी नहीं हो रही ना कम हो रहा है, लेकिन हम देख रहे हैं कि सर्विस सेक्टर में ज़्यादा लोग आ रहे हैं। वो इस तरीके से आ रहे हैं कि ये जो प्राइमरी सेक्टर वाले लोग हैं, जो सेकेंडरी सेक्टर वाले लोग हैं, यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोग नहीं चाहिए। तो एक परिवार के जैसे चार काम करने वाले इंसान हैं तो दो वहाँ पे काम कर रहे हैं और दो कहीं सर्विस सेक्टर में आ गए। तो इस तरीके से हम लोग देख रहे हैं कि सर्विस सेक्टर में लोगों का इंगेजमेंट बढ़ते जा रहा है। क्लियर है? ये वाली चीज आपको यहाँ पे समझ में आ गई है। अब हम बात करेंगे टूरिज्म की। घूमना फिरना सबको पसंद है, आपको भी पसंद है कि छुट्टियां हों हम कहीं जाएं। कई बार आप पापा मम्मी से जिद करते हैं, वो लेके नहीं जाते हैं, ये सबके साथ में होता है, हर घर की यही कहानी है। तो घूमना सभी को पसंद है कि ट्वेल्थ के एग्जाम हो जाएंगे, उसके बाद कहीं पहले घूमेंगे, फिर आगे कॉलेज वगैरह के बारे में सोचेंगे, कॉलेज में हम बेंगलुरु जाएंगे, दिल्ली जाएंगे, वहाँ से घूमने जाएंगे, कॉलेज की ट्रिप्स होंगी। सो सभी घूमने में बड़े खुश रहते हैं। तो जो टूरिज्म इंडस्ट्री है वो भी किस चीज़ का पार्ट है, वो भी tertiary activities का पार्ट है। जो टूरिज्म इंडस्ट्री है वो बहुत सारे लोगों को रोजगार देती है। जैसे अगर हम होटल्स वगैरह देखें तो होटल्स वगैरह में भी क्या है, ये टूरिज्म इंडस्ट्री का पार्ट है। हम लोग कहीं घूमने गए, वहाँ हमने गाइड किया, ठीक है। अब गाइड किया तो वो पता नहीं कहाँ कहाँ की पुरानी कथा सुनाने लगता है, लेकिन हमने उस गाइड को 100, 200, 300, 400 जो भी हमारी बात हुई हमने वो रुपये दिए, उसने अपनी सर्विसेज प्रोवाइड की, उसने कुछ हमें हिस्ट्री का एंगल, कुछ ऐसी सारी चीज़ें बताई, उसने हमें पूरे घूमने फिरने का बताया कि यहाँ घूम लेना, वहाँ घूम लेना, ये तमाम चीज़ें उसने बताई। फिर हम कहीं देखने गए, हम कोई महल में गए तो उस महल में एंट्री टिकट थी दस रुपये, तो हमने वो दस रुपये दिया, हमने वो सारी चीज़ें अंदर से देखी। वो दस रुपये क्यों लिया? ताकि उस महल की देख रेख करने के लिए जो वर्कर्स लग रहे हैं, जो काम हो रहा है, वो उस दस रुपये से उसका काम चल पाए। ऐसे दस दस रुपये करके बहुत रुपये हो जाते हैं, तो हमने वहाँ रुपये दिए। फिर हम होटल वगैरह में आए, होटल में रुके करे, फिर हमने खाना खाया, हमारे यहाँ रूम सर्विसेज वगैरह तमाम चीज़ें हुई, तो यहाँ पे भी हमने पे किया। तो आप देखिए टूरिज्म इंडस्ट्री कितनी बड़ी है। साथ ही साथ में पास में कोई रिसोर्ट हुआ, कोई स्विमिंग पूल हुआ, कोई वाटर पार्क हुआ, तो हम वहां चले गए।
तो ये तमाम तरीके की चीजें, और उस टूरिस्ट प्लेस पे जाने के लिए हम कैसे जा रहे हैं, हम या तो कार से जा रहे हैं, हम ट्रेन से जा रहे हैं, हम प्लेन से जा रहे हैं, तो अगेन हम पे कर रहे हैं उस सर्विसेज के बदले में। तो कितनी सारी चीज़ें यहाँ पे इंटरलिंक्ड है। सो जो जितनी भी चीज़ें हम लोग पढ़ते आ रहे हैं अभी तक, हमने इस पूरे चैप्टर में पढ़ी हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पे कितनी इंटरलिंक्ड है कि इस इंडस्ट्री से सारी चीज़ें कितनी इंटरलिंक्ड है। तो समय आ गया है कि आपने जो भी पढ़ा है उन सारे कॉन्सेप्ट को आप यहाँ पे अप्लाई कर दो, तो ऑटोमेटिकली आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Clear? Tourism is a travel undertaken for the purpose of recreation rather than business. Tourism वही है कि हम रिक्रिएशन के लिए, मतलब मस्त एक लीजर टाइम एंजॉय कर रहे हैं, हमें कोई बिजनेस के काम से नहीं जा रहे हैं, हम थोड़ा सा फ्री हैं तो हम घूम रहे हैं, फिर रहे हैं, एंजॉय कर रहे हैं, ठीक है। It has become the world the world single largest tertiary activity in total in total registered 250 million and total revenue 40% of the total GDP. पूरे वर्ल्ड की 40% of the total GDP tourism से आती है। सोचो 40% पूरे वर्ल्ड की जीडीपी सिर्फ और सिर्फ टूरिज्म से आती है और 250 मिलियन जॉब्स दी है। अब तो ये फिगर हर साल अपडेट होता है ना, हर साल फिगर अपडेट होता है, तो अब तो इसमें और ज़्यादा इंक्रीमेंट हमें देखने को मिलेगा। लेकिन इतनी ज़्यादा जॉब, इतनी ज़्यादा जॉब और इतना ज़्यादा, इतना ज़्यादा मतलब हमारे जो रुपए आ रहे हैं उसमें इतना बड़ा शेयर इनका, ठीक। Beside many local person are employed to provide services like accommodation, meal, transport, entertainment, special shop, special shops serving the tourist. अब इसमें कैसे रोजगार दिए जाते हैं, वही कि एक गाइड को रोजगार मिल गया, होटल इंडस्ट्री में रोजगार मिल रहा है, ठीक है, होटल इंडस्ट्री बहुत बड़ी है, ट्रांसपोर्ट इंडस्ट्रीज में सबको रोजगार मिल रहा है, ठीक। तो ये तमाम चीजें, और फिर बहुत सारे स्टार्टअप आ रहे हैं कि यहाँ पे एक अच्छा महल है तो इसके बगल में वाटर पार्क बना दो, लोग घूमने तो आ ही जाएंगे। सो, इस तरीके से कुछ स्टार्टअप्स भी आ रहे हैं। वो अगर वो वाटर पार्क बनना है तो उस वाटर पार्क को देख रेख के लिए 10 लोग लगेंगे, तो उन 10 लोगों को रोजगार मिला है। तो ऐसे करके ये टूरिस्ट इंडस्ट्री, ये जो टूरिज्म वाली इंडस्ट्री है वो बढ़ती जा रही है। Tourism foster the growth of infrastructure industries, retail trading and craft industry, ठीक है। टूरिज्म ने कहीं ना कहीं इंफ्रास्ट्रक्चर, नए नए होटल्स बन रहे हैं, नई नई चीजें बन रही है, इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलप हो रहा है, पार्क बन रहे हैं, रोड अच्छे व्यवस्थित बन रहे हैं। तो सारी चीजें टूरिज्म इंडस्ट्री ने बहुत सारी दूसरी जो इंडस्ट्रीज हैं उनको डेवलप कर दिया। साथ ही साथ ये जो क्राफ्ट इंडस्ट्रीज है, जो हमारा लोकल हेरिटेज होता है, हर देश का जो हेरिटेज होता है वो कहीं ना कहीं लुप्त होते जा रहा था, उसको प्रोटेक्ट करके रखा जा रहा है। आप राजस्थान जाओ, राजस्थान में क्राफ्ट हो और चाहे वो हम वहाँ पे देखते हैं कि वो ऊँट की सवारी हो, या फिर आपने देखा होगा वहाँ पे वो लेडी बहुत सारे वो मटके अपने सर पे रखती हैं, एंड then वो डांस करती हैं, वो सारी चीज़ें जो करती हैं वो क्या है, वो एक लोकल हेरिटेज है, उन सबको प्रोटेक्ट करके रखा जा रहा है। वहाँ की जो डिज़ाइंस हैं, वहाँ के जो राजस्थान के जो लहंगे के जो कपड़े होते हैं, जो उनकी एक जो अलग डिज़ाइंस हैं, वो कहीं ना कहीं लुप्त होते जा रही है। आजकल उन्हें कौन पहनता है, लेकिन हम वहाँ जा रहे हैं तो टूरिस्ट भी उनसे अट्रैक्ट हो रहे हैं, वो भी उसे पहन रहे हैं, वो अपने साथ में अपने देश लेके जा रहे हैं। तो कहीं ना कहीं ये जो टूरिस्ट इंडस्ट्रीज़ हैं, इसने बहुत सारी छोटी-छोटी जो दूसरी इंडस्ट्रीज़ हैं इनको भी सस्टेन करके रखा है।
In some region, tourist is seasonal because the vacation period is dependent on favorable weather conditions, but many regions attract visitor all year around. अब देखो रीजन टू रीजन भी डिपेंड करता है कि कुछ चीज़ें ऐसी होती है कि जहाँ पे टूरिस्ट एक पर्टिकुलर सीजन में ज़्यादा जाना पसंद करते हैं और कुछ चीज़ें ऐसी होती है जहाँ पे हमेशा बारह महीने, लाइक हम ताजमहल में हमेशा बारह महीने टूरिस्ट देखने को मिलेंगे। वहीं राजस्थान में भी देखो तो बारह महीने देखने को मिलते हैं, लेकिन ठंड में ज़्यादा मिलते हैं कंपेरेबल टू गर्मियों के टाइम में। या अब हम लोग साउथ में जाएं तो साउथ में क्या होता है, इंडिया की अगर हम लोग साउथ की बात करें तो ठंड में वहाँ ज़्यादा विजिटर्स देखने को मिलेंगे कंपेरेबल गर्मी के टाइम पे। तो कुछ टूरिस्ट प्लेसेस जो होती है वो सीजनल होती हैं, कुछ टूरिस्ट प्लेसेस ऐसी होती हैं जो कि हमेशा थ्रू आउट the year एक जैसे वहाँ पे चलता है, वो सीजन पे भी वेरी करता है। क्लियर है, ये चीजें आपको समझ में आ गई। Now tourist regions. The warmer places around the Mediterranean coast and the west coast of India are some of the popular tourist destinations in the world. Other include winter sport regions found mainly in mountainous areas, various scenic, scenic landscape, national parks which are scattered. Historic towns also attract tourists because of the monuments, heritage sites and cultural activities. अब अगर हम मेडिटेरियन कोस्ट वगैरह में देखें तो वहाँ पे क्लाइमेट, अगर आप यूरोप के दूसरे देशों की बात करें तो हम जब मेडिटेरियन में थोड़ा सा नीचे आते हैं तो वहाँ पे नॉर्मली क्लाइमेट दूसरे जो यूरोपियन कंट्रीज हैं जो ऊपर हैं उनके मुकाबले वहाँ पे थोड़ा सा वार्मर देखने को मिलता है। तो वहाँ पे लोग आते हैं, इंजॉय करते हैं, क्योंकि उनके देशों में ठंडियाँ बहुत हैं, यहाँ थोड़ा सा नॉर्मल क्लाइमेट होता है तो वहाँ इंजॉय करते हैं। वेस्ट कोस्ट इंडिया में लोग इंजॉय कर रहे हैं। अब वो लोगों के टेस्ट पे भी डिपेंड करता है, जैसे वही वाली बात है कि किसी को हिस्टोरिक टाउन्स पसंद है, किसी को विंटर स्पोर्ट, किसी को पहाड़ वगैरह में जाने पसंद है, किसी को नेशनल पार्क, किसी को रिवर राफ्टिंग वगैरह ये सब करना पसंद है, तो किसी को पुराने किले में जाना, वहाँ की कल्चरल एक्टिविटीज देखना, ये सारी चीज़ें पसंद है। तो ये पर्सन टू पर्सन वेरी कर रहा है, कोई कल्चरल हेरिटेज साइट जाता है तो कोई माउंटेन, कोई लैंडस्केप वाली चीज़ों को इंजॉय करता है। तो टूरिस्ट रीजन्स जो हैं बहुत सारे रीजन्स बन जाते हैं, लेकिन it depends upon कि टूरिस्ट को कैसी जगह पे जाना है, उसके ऊपर बहुत ज़्यादा डिपेंड करता है। क्लियर है? नाउ फैक्टर अफेक्टिंग टूरिज्म, कौन कौन से फैक्टर टूरिज्म को अफेक्ट करते हैं? ट्रांसपोर्ट है पहला और दूसरा है डिमांड। सबसे पहले ट्रांसपोर्ट में क्या है कि आजकल हम देखते हैं कि वो टूरिस्ट एरिया पे टूरिस्ट सबसे ज्यादा जाते हैं जहाँ पे कनेक्टिविटी बहुत अच्छी हो, जैसे रोड अच्छे हो, फ्लाइट की व्यवस्था हो, ट्रेन्स हो, और भी बहुत सारी टैक्सीज वगैरह चल रही हो। तो जो गवर्नमेंट है ना वो इंफ्रास्ट्रक्चर पे बहुत ध्यान देती है, वो सबसे ज़्यादा रोड अच्छे से डेवलप करती है क्योंकि लोगों को कार से जाना पसंद है। उसके बाद में आप खुद सोचो ना कि अगर ख़राब रास्ता होगा तो आप खुद ही नहीं जाओगे, आपके मम्मी पापा बोलेंगे इतने पागल हो जाएंगे वहाँ जाने में। फिर वहाँ पे आजकल हम अगर फॉरेन टूरिस्ट और ये सब देखें तो फ्लाइट जो एयरवेज है उसकी चीज़ें अच्छी होनी चाहिए। Then railways के बारे में सोचा जाता है कि वहाँ की अगर लोकल कनेक्टिविटी देखी जाए, फिर उसके बाद में कुछ टैक्सीज वगैरह, रोड में कुछ टैक्सीज वगैरह वहाँ पे अवेलेबल होनी चाहिए ताकि वो आसपास में जाएं, या फिर हम लोग अगर फ्लाइट में भी जाएं तो टैक्सीज होनी चाहिए ताकि हम आसपास वाले रीजन में जाएं तो कनेक्टिविटी बहुत अच्छी देखने को मिले। फिर डिमांड, कि क्या डिमांड है वहाँ की, क्या डिमांड है, ठीक है, कितनी डिमांड है वहाँ पे, सारी चीज़ें व्यवस्थित है कि नहीं है, होटल्स वगैरह है कि नहीं है, कौन से सीज़न में सबसे ज़्यादा डिमांड है, ये तमाम चीज़ें बहुत ज़्यादा इन्फ्लुएंस करती है इस टूरिज्म इंडस्ट्री को। क्लियर है, समझ में आ गया। Now tourist attraction, अब कोई भी प्लेस है तो लोग उससे कैसे अट्रैक्ट होंगे, क्लाइमेट की वजह से होंगे, वहाँ का क्लाइमेट कैसा है। अब वही हर इंसान के ऊपर है। अब जो बहुत ठंड वाली कंट्रीज में रह रही हैं, ठीक है, जो रशिया में या यूरोप में बहुत ऊपर ऊपर ठंड वाली कंट्रीज में, उनको थोड़ी सी वार्मर जगह पे आना अच्छा लगेगा। अब जो ऑलरेडी जैसे साउथ में है लोग, वहाँ पे इतना ज़्यादा वो नहीं है, इतनी ज़्यादा ठंडी नहीं है, तो कई बार उनको ठंड वाली जगह में, लाइक उनको कश्मीर या यहाँ जाना पसंद है। तो क्लाइमेट भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। जैसे हम लोग जो नॉर्मली है, हम लोग ठंड में घूमना ज़्यादा पसंद करते हैं, ऑल्दो गर्मियाँ की छुट्टी होती तो हम लोग जाते हैं तो हम लोग सोचते हैं कुछ ठंडी वाली जगह पे जाए, लेकिन गर्मी की छुट्टी और ठंड की छुट्टी में ज़्यादा मज़ा आता है घूमने में, कंपेरेबल गर्मी, पसीना गिर रहा है, घूम रहे हैं, उतने मज़े नहीं आ पाते। तो क्लाइमेटिक कंडीशन बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है। हिस्ट्री एंड आर्ट, कुछ लोगों को कल्चर, पुराने किले, वो सारी चीज़ें, हमारी हिस्ट्री एक्सप्लोर करने में मज़ा आता है। कुछ को लैंडस्केप वाली जगह में ज़्यादा पसंद, जाना ज़्यादा पसंद है, जहाँ से व्यू बहुत अच्छा दिखता हो, जहाँ पे एकदम शांति हो। कुछ लोग गाँव में जाके भी रहते हैं कि जहाँ पे एकदम शांति हो, बहुत अच्छे से हम रह सकें, अपने आप को ऑब्जर्व करें, हम अपने थॉट्स को आर्टिकुलेट कर सकें, ऐसी जगह जाना पसंद है। कल्चरल एंड इकोनॉमी, कुछ लोग एकदम कल्चरल से जुड़े हुई चीज़ें, इकोनॉमी देखो अब उसमें हम ऐसा भी ले सकते हैं जैसे गोवा वगैरह में जाते तो लोग बीचेस वगैरह, पब वगैरह, ये सारी चीज़ें, तो लोगों को वो सारी चीज़ें भी चाहिए। तो हर एरिया में अपनी अपनी बातें हैं और लोग उस हिसाब से वहाँ पे जाते हैं। किसी को डिस्को वगैरह ये सारे ताम झाम पसंद है, किसी को सुकून वाली चीज़ें पसंद है, किसी को एकदम कल्चरल हेरिटेज वाली जगह में ज़्यादा पसंद है कि हम राजस्थान के गाँव में रह रहे हैं, वहाँ पे सारी चीज़ें ऑब्जर्व कर रहे हैं। तो ये टूरिस्ट अट्रैक्शन के ये कुछ फैक्टर्स है, like history and art, culture and economy, landscape, climate, ये तमाम चीजें कुछ टूरिस्ट अट्रैक्शंस हैं, ठीक है। Then medical services for overseas patients in India. अब क्या होता है, इंडिया में एक मेडिकल टूरिज्म की एक नया जो टर्म है कि लोग अपना इलाज करवाने आते हैं, साथ ही साथ घूम भी लेते हैं। जैसे कई बार हम घूमने जाते हैं तो हम क्या, आज हम घूमने जा रहे हैं, लेकिन कुछ लोग ऐसे आते हैं कि हम हमारा इलाज भी करवा लेंगे और घूम भी लेंगे। जैसे बहुत सारी डेवलप कंट्री से क्या होता है, इंडिया में लोग आते हैं क्योंकि अगर आप इंडिया में अगर आप मेट्रोपॉलिटन सिटीज में देखें, जो बड़ी बड़ी शहर है लाइक बेंगलुरु, मुंबई, दिल्ली, कोलकाता, चेन्नई, आप यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ पे बहुत बड़े बड़े हॉस्पिटल्स हैं, ठीक है। और यहाँ पे अगर आप देखो यूएस के मुकाबले, यूके के मुकाबले, ठीक है, फ्रांस के मुकाबले हमारे यहाँ इलाज सस्ता होगा। और ऐसा नहीं है, इंडिया में इलाज अच्छा भी होता है, अच्छे अच्छे डॉक्टर्स हैं, वेल क्वालिफाइड हॉस्पिटल्स हैं इंडिया में, ठीक है, एम्स है, मेदांता, मतलब तमाम, मतलब नाम अगर मैं लूँ तो बहुत सारे निकल जाएंगे, ठीक है। सो बहुत अच्छे अच्छे वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स हैं, अच्छे अच्छे हॉस्पिटल्स हैं, सर्विसेज हैं। अब वहाँ पे कुछ लोगों के पास, एक तो अगर हम देखें तो हेल्थ केयर बहुत महंगा पड़ता है, लाइक यूएसए वगैरह में देखें तो चीज़ें वहाँ पे थोड़ी सी महंगी पड़ती, तो वो इंडिया में आके अपना इलाज करवाते हैं। जब वो इंडिया में आते इलाज करवाने तो साथ ही साथ क्या देखते हैं कि हम घूम भी लेंगे, हम हमारा इलाज भी करवा लेंगे और घूम भी लेंगे। साथ ही साथ जो अंडर डेवलप कंट्रीज रहती, रहती है लाइक अफ्रीका, अफगानिस्तान, ये लोग क्या देखते हैं कि यहाँ पे व्यवस्थाएं वैसे भी अच्छी नहीं रहती है। साथ ही साथ इनके पास दो ऑप्शन रहते हैं, अगर इनको कोई बड़ी बीमारी लाइक कैंसर वगैरह ही हो जाता है तो दो ऑप्शन रहते हैं, इधर they can go to European nations और अमेरिका और they can come to India. तो उनको ऐसा लगता है कि जो एशियन नेशन है, चाहे इंडिया हो चाहे सिंगापुर हो, यहाँ पे सस्ते में भी होगा, कंपेरेबल यूरोपियन नेशन के मुकाबले सस्ते में भी होगा, सर्विसेज भी अच्छी मिलेगी, साथ ही साथ अगर हम लोग ऐसे भी रहेंगे तो सस्ता पड़ेगा अमेरिका के मुकाबले। तो इस मामले में हम देखते हैं कि इंडिया में जो मेडिकल वाले लोग हैं वो बहुत सारे आते हैं अपना इलाज करवाने, और वो जब अपने इलाज के दौरान वो लोग घूमते भी हैं, एक्सप्लोर भी करते हैं। अब मुंबई आए तो वो लोनावाला ज़रूर चले जाएंगे, पुणे ज़रूर चले जाएंगे। तो ऐसा होता है ना, कर्नाटका, वो कर्नाटका में बेंगलुरु गए तो वहाँ पे नंदी हिल्स वगैरह पास में, तो वहाँ घूम लेंगे, चेन्नई घूम लेंगे, ठीक है। सो ऐसे वो एक्सप्लोर करते हैं। दिल्ली आए तो कश्मीर चले गए, ठीक है, अमृतसर चले गए, उत्तराखंड चले गए, इन तमाम चीजों को वो लोग एक्सप्लोर कर लेते हैं, ठीक। About 55,000 patients from USA visited India in 2005 for treatment, ठीक है। 2005 का अगर हम डेटा देखें तो 55,000 पेशेंट्स आए थे इंडिया में, और ये तो कुछ ये तो रजिस्टर्ड है, कई बार कुछ फिगर्स अनरजिस्टर्ड भी होते हैं, तो इसमें हम थोड़े बहुत प्लस माइनस भी कर सकते हैं। तो इतने लोग आए थे, ये अभी देखें तो स्मॉल नंबर है, आज की तारीख के मुकाबले तो और भी स्मॉल नंबर है, लेकिन हम लोग देखते हैं कि दिन ब दिन बहुत सारे लोग इंडिया में आ रहे हैं, अपनी सर्जरीज करवा रहे हैं। India has emerged a leading country of medical tourism in the world. World-class hospital located in metropolitan cities cater to patients all over the world. Medical tourism bring abundant benefits to developing countries like India, Thailand, Singapore, Malaysia. ठीक है, क्योंकि हमारे वर्ल्ड क्लास हॉस्पिटल है, मेडिकल टूरिज्म अच्छा खासा है, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा डेवलप हो रहा है, तो बहुत सारे लोग आ रहे हैं। साथ ही साथ इंडिया ही नहीं, जो एशिया की जो इमर्जिंग इकोनॉमीज है, जिनको हम इमर्जिंग इकोनॉमीज बोल रहे हैं, जो अच्छी तेजी से बढ़ रहे हैं, लाइक सिंगापुर है, मलेशिया है, थाईलैंड है, यहाँ पे भी मेडिकल टूरिज्म हमें देखने को मिल रहा है। साथ ही साथ क्या हो रहा है, beyond medical tourism there is a trend of outsourcing medical test and data interpretation. Outsourcing, हम बाहर से चीजों को यहाँ पे बुला रहे हैं, हमने आउटसोर्स कर दिया कि कोई भी चीज क्या हो रही है, कोई भी चीज बाहर से, बाहर की कोई भी चीज हमने उसे इंडिया में हमने आउटसोर्स कर दिया कि भैया ये टेस्ट ये जो ऑस्ट्रेलिया की कंपनी है वो कर लेगी, ठीक है। तो हम चीज़ों को आउटसोर्स कर रहे हैं, अच्छी अच्छी कंपनीज को बुला रहे हैं, अच्छी अच्छी कंपनी क्या कर रही है, अच्छी अच्छी कंपनी उन चीज़ों को परफॉर्म कर रही है। तो ये आउटसोर्सिंग वाली जो चीज़ें हैं लाइक एमआरआई वगैरह है, कोई टेस्ट वगैरह है, तो हमने उस कंपनी को अपने एक टेंडर एक तरीके से दे दिया कि भैया हमारी कंट्री में तुम परफॉर्म करो। तो हम आउटसोर्सिंग कर रहे हैं तो उससे और कॉन्फिडेंस आ रहा है। साथ ही साथ ये ग्लोबलाइजेशन वाला, इसमें पॉलिटिकल साइंस को मिक्स कर दो जो आपने क्लास 12th में पढ़ा है, अगर आपने <coughs> आपने ग्लोबलाइजेशन वाला जो चैप्टर पढ़ा है कि ग्लोबलाइजेशन का यहाँ पे मिक्सअप हो गया है, ठीक है। तो ये जो आउटसोर्सिंग है ये बहुत सारे एडवांटेजेस लेके आया है, इससे क्वालिटी बढ़ रही है क्योंकि बाहर की कंपनियां भी आ रही है, बाहर की कंपनियां इंडिया में अपना काम कर रही है, तो इसमें क्वालिटी बढ़ रही है, हम अच्छी सर्विसेज दे पा रहे हैं और ज़्यादा से ज़्यादा पेशेंट्स को अट्रैक्ट कर पा रहे हैं, ठीक है। सो ये पूरा टूरिज्म इंडस्ट्री का था और टूरिज्म इंडस्ट्री कैसे ग्रो कर रही है और कैसे रोजगार दे रही है, ये पूरी चीज़ें उसके बारे में थी। तो I hope आपको सारी चीज़ें बहुत अच्छे से समझ में आ गई होगी, सारे कॉन्सेप्ट आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो गए होंगे। सो magnet brains के वीडियोस आप लोग यूट्यूब से तो एक्सेस कर ही सकते हैं, बट बहुत बार ये होता है कि आपको यूट्यूब पर वीडियो नहीं मिल पाते हैं, तो उसका सोल्यूशन भी magnet brains लेके आया है, वो है magnet brains की वेबसाइट। Magnet brains की वेबसाइट पे पहुंचने के लिए सिंपली आप लोग गूगल पे जाइए, गूगल पे आप magnet brains डॉट कॉम लिखिए और सर्च पर क्लिक कीजिए। जैसे ही आप magnet brains डॉट कॉम लिख के सर्च पर क्लिक करेंगे, कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपको नजर आएगा। यहाँ नीचे दिया गया होगा एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज, यहाँ CBSE English medium, NTSE olympiad, Hindi medium, state board, सारी चीजें आपको magnet brains पर ही अवेलेबल होगी। यहाँ पे जैसे ही आप मान लीजिए सीबीएसई इंग्लिश मीडियम पे क्लिक करते हैं तो वैसे ही यहाँ पे सभी क्लासेस आपको नीचे दिख जाएंगी और इनमें से आपको जिस क्लास की पढ़ाई करनी हो आप उस क्लास पे जाके क्लिक कर सकते हैं। सपोज कि आप क्लास 12 पे जाके टच करते हैं तो जैसे ही आप क्लास 12 पर जाएंगे, class 12 के जितने भी सब्जेक्ट्स पर वीडियोस बन गए होंगे वो सभी स्क्रीन पर नजर आ जाएंगे, चाहे साइंस स्ट्रीम के हो, चाहे ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम के हो, चाहे कॉमर्स स्ट्रीम के हो, class 12 पे जितने भी सब्जेक्ट्स के वीडियोस बन गए हैं वो सभी आपको स्क्रीन पर नजर आ जाएंगे। अगर आप थोड़ा सा स्क्रॉल करके नीचे जाएंगे तो यहाँ पे आपको क्या दिखेगा, यहाँ पे आपको class 12 का Geography दिखेगा। और जैसे ही आप class 12 के Geography पर क्लिक करेंगे आपको यहाँ पे class 12 geography के लेक्चर्स मिल जाएंगे। ये लेक्चर्स जो होंगे, ये वीडियोस जो होंगे, ये आपकी ncert बुक के अकॉर्डिंग होंगे। और यहाँ पे जो वीडियोस का फॉर्मेट होगा वो चैप्टर वाइज वीडियोस अरेंज होंगे, चैप्टर वाइज में भी टॉपिक वाइज वीडियोस अरेंज मिलेंगे। So it is up to you, अगर आप यूट्यूब से कंफर्टेबल है तो यूट्यूब से पढ़िए, लेकिन अगर आपको यूट्यूब पे वीडियो नहीं मिल पा रहे हैं तो आप वेबसाइट के माध्यम से या magnet brains के ऐप के माध्यम से, जो कि आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं, उसके माध्यम से आप अपनी पढ़ाई जारी रख सकते हैं। It is all up to you. साथ ही साथ आप लोगों के लिए खुशखबरी है, magnet brains ने अपना एक नया चैनल लॉन्च किया है जो कि magnet brains हिंदी के नाम से है।
आप इस चैनल पे पूरा हिंदी मीडियम का कंटेंट अवेलेबल है, तो अगर कोई भी सीबीएसई बोर्ड का हो या स्टेट बोर्ड का हो जो कि हिंदी मीडियम का बच्चा हो जो कि हिंदी में पढ़ना चाह रहा हो, तो यहाँ पे वो इस चैनल पे जाके अपनी पढ़ाई कर सकता है। सारा कंटेंट वगैरह हिंदी में ही है। और यहाँ भी खास बात जो है, जो Magnet Brains की यूएसपी है कि यहाँ पे सारी चीज़ें बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल हैं। यहाँ पे जितने भी वीडियोस हैं वो सारे वीडियोस बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। Magnet Brains एक ऐसा चैनल है जहां पे आपको क्लास केजी से लेके क्लास 12 तक पढ़ाया जाता है और यहाँ पे जितने भी वीडियोस मिलेंगे ना वो सारे वीडियोस आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। सो सारे वीडियोस, सारे आप इन वीडियोस को शेयर कीजिए, Magnet Brains के बारे में बताइए अपने स्कूल, कॉलेज, ट्यूशन भाई बहनों को बताइए। साथ ही साथ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मुलाकात होगी आपसे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।